नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पर घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से पंजाब नेशनल बैंक में अपना यहाँ पर एक सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल ज़ीरो बैलेंस होने वाला है। आपको यहाँ पर एक भी रुपए नहीं देने होंगे एंड यहाँ पर आपका सेविंग अकाउंट ओपन हो जाएगा पंजाब नेशनल बैंक में। यहाँ पर पूरा प्रोसेस मैं ऑनलाइन खुद करके दिखाने वाला हूँ, फॉर्म भी फिलअप करूँगा एंड आप लोगों को डिटेल में सारी चीज़ें बताऊँगा। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार नॉलेजफुल होने वाला है। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दे। चैनल पहली बार आए हैं जो ज़रूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोज़ आपकी ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो उसे यहाँ पर देखिए, वीडियो में सबसे पहले आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिंपली आप लोगों को उसी लिंक पे टैप करना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप लिंक पे टैप करते हैं, आप डायरेक्ट यहाँ पर देखिए Punjab national bank India dot in यहाँ पर वेबसाइट पर आ जाने वाले हैं, जो कि पीएनबी बैंक का यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आ जाने के बाद सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, आपको अकाउंट ओपन करना है, जिसके लिए आपको इंटरनेट बैंकिंग का यहाँ पर देखिए एक ऊपर की तरफ राइट साइड में ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो सिंपली आपको इसी वाले ऑप्शन पर टैप करना है। इस पे टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए अब आप लोगों को जो नेक्स्ट टैप है उसमें आपको यहाँ पर देखिए मेन्यू का बार देखने के लिए मिल रहा होगा लेफ्ट साइड में ऊपर की तरफ, उस पर टैप करना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा ऑनलाइन सर्विसेज का, जो कि यहाँ पर छठवें नंबर पर हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो सिंपली आपको इसी पे टैप करना है। जैसे आप इस पे टैप करते हैं आपके सामने बहुत सारे और ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे नीचे आपको एक येलो कलर में ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा online account opening through video KYC. आप अगर वीडियो केवाईसी नहीं करते हैं तो भी आपका यहाँ पर अकाउंट ओपन हो जाएगा, बट कुछ कुछ लिमिट होंगी। एंड यहाँ पर अगर वीडियो केवाईसी कर लेते हैं, जो कि वो भी घर से होने वाला है, तो आपका यहाँ पर पूरा अकाउंट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोनों चीज़ें मैं करके बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए हम online account opening पर टैप कर देंगे। जैसे हम इस पर टैप करते हैं हमारे सामने कुछ इस तरीके का वेब पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पर दोस्तों देखिए हमें ऊपर की तरफ दिखाई देगा welcome to PNB customer onboarding platform. And यहाँ पर हमें दो ऑप्शंस दिखाई देंगे, apply for saving account and यहाँ पर रिज्यूम योर एप्लीकेशन. इसका मतलब हो जाता है कि अगर आपने यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं एंड यहाँ पर बीच में कुछ सर्वर फेल हो जाता है या कोई प्रॉब्लम आ जाता है फॉर्म अप्लाई करते वक्त, तो आप यहाँ पर उसी फॉर्म पर डायरेक्ट अपने पहुँच सकते हैं जहाँ तक आपने फिलअप किया है। यहाँ पर हम देखिए एक नया फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर अप्लाई फॉर सेविंग अकाउंट पे हमें टैप कर देना है। जिसके बाद दोस्तों हमारे सामने यहाँ पर दो ऑप्शंस और आएंगे, एक आएगा unnati saving account एंड एक आएगा पावर सेविंग अकाउंट। अगर आपका unnati saving account पर नहीं है तो आपको उस पर कर लेना है, जो कि मेरा ऑलरेडी पहले से ही है, तो यहाँ पर रहने देंगे हम। एंड यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे टैप कर देना है। जिसके बाद हमारे सामने देखिए एक एग्रीमेंट आएगा, इस एग्रीमेंट पे हमें यस कर देना है। उसके बाद प्रोसीड पे टैप कर देना है। एंड जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको एक मोबाइल नंबर लिखना है। आपको ध्यान से वही मोबाइल नंबर लिखना है जो आपके आधार कार्ड में लिंक हो।
आपको दूसरा कोई भी मोबाइल नंबर नहीं लिखना है। मोबाइल नंबर लिख देने के बाद आपको नीचे की तरफ एक ईमेल आईडी प्रोवाइड करना है। उसके बाद आपको प्रोसीड पे टैप कर देना है। जिसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपसे आईडी प्रूफ में पैन कार्ड, आधार नंबर मांगा जाएगा, तो आपको सिंपली वो दोनों इंटर कर देना है। उसके बाद एग्रीमेंट दोनों एक्सेप्ट करना है एंड प्रोसीड पर आपको सिंपली टैप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके दिए गए आधार नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। उसके बाद आपको ओटीपी छह अंकों का इंटर करके वेरीफाई एंड प्रोसीड पर सिंपली टैप कर देना है। जिसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपसे आपका बेसिक डिटेल मांगा जाएगा, जिसमें कि आपको अपना नेम लिखना है। उसके बाद यहाँ पर अपना date of birth, gender, permanent जो आपका एड्रेस है वो लिखना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में आपसे पूछा जाएगा कि आपका जो एड्रेस यहाँ पर है आधार कार्ड में वही एड्रेस आप चाहते हैं ई के वाई सी के लिए या फिर कोई और। अगर आप कोई और डालना चाहते हैं तो आप नो पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर कोई एड्रेस डालेंगे। अगर आप चाहते हैं कि वही रहे तो आपको यहाँ पर यस पर ही करना है। उसके बाद प्रोसीड पे सिंपली टैप कर देना है। फिर दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आपसे पूछा जाएगा कि आप मैरिड हैं या नहीं, आपके mother name, father name and religion category, city of birth, education, सभी चीज़ें आपको यहाँ पर अपने हिसाब से इंटर कर देना है। जिसके बाद यहाँ पर आपसे आपके ऑक्यूपेशन यानी कि व्यवसाय के बारे में पूछा जाएगा, जिसमें आपको अपना ऑक्यूपेशन टाइप सिलेक्ट करना है, कैटेगरी सिलेक्ट करना है, सब कैटेगरी सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपका यहाँ पर नेटवर्थ, एनुअल इनकम क्या है वो सब यहाँ पर इंटर करके यहाँ पर जो भी अपलोड प्रूफ हो आपके पास वो अपलोड सिंपली कर देना है। अब आप यहाँ पर किसी नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तो आप नॉमिनी भी ऐड कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो आप ऑप्शन को बंद कर देंगे। फिर यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आपको अपना ब्रांच सिलेक्ट करना होगा जहाँ का भी आपका लोकेशन है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आप क्या-क्या सर्विसेज चाहते हैं वो सिलेक्ट करना है। आपको डेबिट कार्ड चाहिए, internet banking, mobile banking, SMS alert, e statement, जो भी चेक बुक, पासबुक आपको चाहिए सब यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड पे सिंपली टैप कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट पेज पर आपको एग्रीमेंट दिखाई देगा, वो एक्सेप्ट करना है। फिर यहाँ पर डिक्लेरेशन दो यहाँ पर चीज़ें दिखाई देंगी। एक दिखाई देगा अगर आप ओटीपी करते हैं तो आपके क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं, एंड यहाँ पर अगर आप अपना वीडियो केवाईसी कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। उसके बाद अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो पहले पे आप टिक करेंगे, अगर वीडियो केवाईसी करना चाहते हैं तो दूसरे पे टिक करके सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आपका प्रीव्यू एप्लीकेशन का दिखाई देगा, तो वो आपको सिंपली देख लेना। अगर सब सही है तो आपको सिंपली सबमिट पे टैप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा वेलकम टू pnb परिवार। यहाँ पर देखिए सारी डिटेल्स आपकी दिखाई देंगी, अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, यहाँ पर सब कुछ दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपने चाहे तो pnb बैंक का जो है ये पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, आपको पूरा स्लिप मिल जाने वाला है। एंड यहाँ पर ये आपसे कांटेक्ट भी कर लेंगे एंड यहाँ पर आप बैंक में जा करके अपने पासबुक को भी सिंपली कलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर वीडियो केवाईसी कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर और भी इसकी सुविधाएं देखने के लिए मिल जाएंगी। दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से पंजाब नेशनल बैंक में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज का वीडियो जरूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।